कर दोधी कर लेकिन अगर इसका रस पिये दूदी बोपडे का तो आपके शरीर की पंदरे बीमारी ओंको अकेला दूदी बोपडे का रस्टिक कर देंगा तीन दिन भी अगर फी लिया तो मेरी गारिंटी है कि अगले 30 साल हर क्रटेग निया है इर्दय घाथ हर क्रटेग, कार्ड या करस इनको भी होया है या होने की शक्तिता है उन सब की सबसे अच्छी आउशद है दूदी बोपड़े का रस क्या करना है मुद्धि भोब्भड़े को काट चोट चोटा पीस फिर चट्नी बनाना फिर उसको कपड़े में निचोड़के रसकर he नहीं तो मिक्सर में सीधे छोटे पीस काट के रसे कल से अब यह तो दूदी वोपड़े का रस है इसमें थोड़ा कोत्मीर का रस मिला है एक गिलास दूदी वोपड़े के रस में आदा चम्मच कोत्मीर का रस फिर इसमें आदा चम्मच कोदीने का रस में पोदीना फिर इसम में तुलसी का रस भी मिला सकते हैं आदा चम्मच और यह सम्मिला के जो रस तैयार हुआ इसको सुबह सुबह पी नहीं तो इससे क्या-क्या ठीप होने वाला है तो इससे अगले तीस साल हुआ प्रटेक नहीं है कभी नहीं है तो हिरदय घाट की सभी बीमारियों में शब्से अच्छी हो तो निगोपने करें तो कभी कभी डॉक्तर आपको यह कहता है कि आपके हिरदय में ब्लॉकेज है तो अब आपको नमस्ते करके घरा जाओ तो डॉक्तर के पास जाने की गरेजी नहीं पड़िगे झाल झाल